Welcome to NJS Educational Institute. यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।
आज हम लोग टेंथ क्लास के सबसे महत्वपूर्ण वीडियो मैथ के बारे में चर्चा करेंगे। आप लोग को मैथ में किस प्रकार से अच्छा से मार्क्स लाना है, सौ में सौ अगर लाना है तो मेरे चैनल के साथ अवश्य जुड़ें। ये चैनल आपको बहुत ऊंचाई तक पहुंचा देगा। आज हम लोग मैथ में सौ में सौ कैसे लाया जाता है इस पर हम चर्चा करेंगे। इसमें सबसे पहले हम आप लोग को एग्जाम पैटर्न के बारे में बताएंगे, कौन किस टॉपिक से कितने नंबर का आता है, इस पे हम पहले चर्चा करते हैं। आप लोग को टेंथ क्लास में कुल मैथ है जो सौ नंबर के पूछेगा। टेंथ क्लास में मैथ आप लोग को कितना नंबर के, सौ नंबर के। इसमें आप लोग को सिलेबस की बात करें कौन कौन टॉपिक पढ़ना है, तो सिलेबस में आप लोग को मुख्य रूप से देख लेना है कौन कौन टॉपिक पढ़ना है। इसमें सबसे पहला टॉपिक आप लोग का है रियल नंबर। कौन नंबर? तो रियल नंबर है जो दस नंबर का परीक्षा में आता है। हिंदी में बात करें तो वास्तविक संख्या, यह कितने नंबर का, तो दस मार्क्स का। उसके बाद दूसरा टॉपिक आप लोग का है अलजेब्रा। अलजेब्रा का मतलब होता है बीजगणित। ये टेंथ क्लास में सबसे महत्वपूर्ण है। दूसरा टॉपिक अलजेब्रा, ये आप लोग को परीक्षा में बीस मार्क्स का आएगा। हिंदी में इसे बीजगणित कहते हैं। तीसरा टॉपिक आप लोग को मिलेगा जियोमेट्री, हिंदी में इसे ज्यामिति कहते हैं। ये भी आप लोग को बीस मार्क्स का रहेगा। अगला टॉपिक आप लोग को मिलेगा त्रिकोणमिति, त्रिकोणोमेट्री, हिंदी में इसे त्रिकोणमिति कहते हैं। ये भी आप लोग को बीस मार्क्स का मिलेगा। अगला आप लोग का पांचवा टॉपिक है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हिंदी में बोलें तो इसे नियामक ज्यामिति कहते हैं। ये आप लोग को दस मार्क्स का रहेगा। छठा नंबर टॉपिक आप लोग का है मैंसुरेशन। मैंसुरेशन ये आप लोग को हिंदी में, हिंदी में इसे क्षेत्रमिति कहते हैं। ये हिंदी में क्षेत्रमिति है जो आप लोग को दस नंबर के पूछेगा। मैंसुरेशन का हिंदी क्षेत्रमिति, ये दस मार्क्स का आएगा। सातवां टॉपिक है last topic statistics and probability. Statistics and probability सांख्यिकी और प्रायिकता।
सांख्यिकी और प्रायिकता दस नंबर के। यही आप लोग को टेंथ क्लास में कुल सात चैप्टर पढ़ना है, जो आप लोग को लगभग जोड़ के देख सकते हैं सौ नंबर के हो गया होगा। रियल नंबर है दस नंबर का, वास्तविक संख्या दस नंबर का, अलजेब्रा के मतलब बीजगणित बीस मार्क्स का, उसके बाद जियोमेट्री है बीस मार्क्स का, त्रिकोणमिति है बीस नंबर के, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है दस नंबर के, मेंसुरेशन है दस नंबर के, स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी है दस नंबर के। इसमें जोड़ के देख सकते हैं साठ दस सत्तर अस्सी नब्बे सौ, यानी कुल टेंथ क्लास में आप लोग को सौ नंबर के मार्क्स आएगा। इसमें किस टॉपिक पे विशेष ध्यान देना है, किससे ऑब्जेक्टिव आता है, किससे आप लोग को सब्जेक्टिव दो नंबर के आता है, किस किस टॉपिक से लॉन्ग क्वेश्चन आता है। तो इसमें हम लोग चर्चा करें लॉन्ग क्वेश्चन की, तो रियल नंबर से कभी भी लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आता है, रियल नंबर से लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आता है। अलजेब्रा से आप लोग को दो से तीन क्वेश्चन, पाँच नंबर के यानी लॉन्ग क्वेश्चन अलजेब्रा से तीन क्वेश्चन मिलेगा। जियोमेट्री से आप लोग को कम से कम दो क्वेश्चन लॉन्ग रहेगा, तीन और दो पाँच क्वेश्चन। त्रिकोणमिति से दो क्वेश्चन लॉन्ग रहेगा, पाँच दो सात क्वेश्चन। उसके बाद मिलता है मेंसुरेशन से एक क्वेश्चन, यानी आठ क्वेश्चन आप लोग को लॉन्ग रहेगा परीक्षा में पाँच नंबर के। लेकिन आठ में से बनाना है कितना, तो चार गो के। इसमें आप लोग को परीक्षा में कितना प्रश्न बनाना है इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे आप लोग को परीक्षा में तीन प्रकार के प्रश्न आएंगे। पहला नंबर है ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ये आप लोग को परीक्षा में रहेगा सौ क्वेश्चन। ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे सौ, इसमें से हल करना है कितना, आपको जो इच्छा करे पचास क्वेश्चन बना सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में पचास को बनाना है। दूसरा नंबर आप लोग को मिलेगा सब्जेक्टिव क्वेश्चन, दूसरा नंबर मिलेगा सब्जेक्टिव क्वेश्चन, ये आप लोग को परीक्षा में रहेगा तीस क्वेश्चन, बनाना है के क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन, यानी सब्जेक्टिव परीक्षा में दो दो नंबर के तीस क्वेश्चन रहेगा, हल करना है केवल पंद्रह प्रश्न। आप लोग को तीसरा क्वेश्चन मिलेगा लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें तो परीक्षा में रहेगा आठ क्वेश्चन, बनाना है केवल के प्रश्न चार प्रश्न, यानी चार पच्चीस बीस नंबर लॉन्ग से आ जाएगा, तीस नंबर मिल जाएगा आप लोग को दो दो नंबर से, तीस और बीस पचास सब्जेक्टिव से हो जाएगा। उसके बाद पचास नंबर ऑब्जेक्टिव से, यानी पचास और पचास सौ, ये आप लोग को टेंथ क्लास के पैटर्न न्यू पैटर्न के अनुसार। अब तैयारी कैसे करना है इस पे आप लोग को विशेष चर्चा हम करते हैं। इसमें तैयारी आप लोग को तीन तरह से करना है। पहला नंबर आप लोग ऑब्जेक्टिव की स्पेशल तैयारी कीजिएगा, दो नंबर के अलग से तैयारी और लॉन्ग क्वेश्चन के अलग से तैयारी। इसमें आपको सबसे ज़्यादा एनर्जी किस टॉपिक पे लगाना है, तो सबसे ज़्यादा एनर्जी ऑब्जेक्टिव, जितना आप लोग टॉपिक सेवन को टॉपिक सात को टॉपिक देख रहे हैं, इसमें सभी का थ्योरी, सभी का थ्योरी जितना है, जितना फार्मूला लिखाया जाए उसको अठस्थ कर लीजिए। और अठस्थ करने के बाद आप लोग को ऑब्जेक्टिव प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से बन जाएगा। अगर आप फार्मूला केवल याद कर लेते हैं तो ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएंगे। अगर आपका बेसिक मजबूत है तो फार्मूला याद रहने के साथ साथ अगर बेसिक मजबूत है तो लॉन्ग क्वेश्चन भी बहुत अच्छे तरह से बन जाता है। अर्थात मेरा कहने का बात है कि इसमें आप लोग को सौ में सौ कैसे लाया जाए, तो आप केवल फार्मूला याद कीजिए, बेसिक कंप्लीट कीजिए, आराम से आप लोग को सौ में सौ आ जाएगा। इसमें हम लोग आज सबसे हल्का टॉपिक रियल नंबर के बारे में चर्चा करते हैं। उसके बाद पार्ट बाय पार्ट वीडियो हम डेली बनाते रहेंगे। आप लोग बढ़िया से इसको देखिए। मैथ में जहाँ दिक्कत रहे कमेंट में कुछ लिखिए कि हाँ सर इसमें दिक्कत है, आपको पुनः उस पर चर्चा किया जाएगा। बाकी टेंथ क्लास की बात रही मैथ में, तो कोई भारी टॉपिक नहीं होता है, कोई हल्का टॉपिक नहीं होता है। अगर आप नहीं बढ़िया से पढ़िएगा तो आपको भारी लगेगा, अगर बढ़िया से पढ़ लिए तो फिर हल्का हो जाएगा। हम सबसे पहले आप लोग को आज रियल नंबर के बारे में चर्चा करते हैं। ये आप लोग परीक्षा के दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण वीडियो होगा। ये अगर रियल नंबर ठीक कर लेते हैं तो आपका इधर से स्टैटिस्टिक्स भी ठीक हो जाएगा। दोनों रियल नंबर का संबंध स्टैटिस्टिक्स से है, इसलिए रियल नंबर को अच्छे तरह से ठीक कर लीजिए तो स्टैटिस्टिक्स भी ठीक हो जाएगा। उसके बाद इसको अगर ठीक कर लेते हैं तो अलजेब्रा ठीक हो जाएगा। इसलिए हम आप लोग को बिना देर किए हुए आप लोग को हम चालू कर रहे हैं पहला chapter real number. Real number को हिंदी में कहते हैं वास्तविक संख्या। उसके बाद इसमें सबसे पहला टॉपिक आता है, हम शुरू कर रहे हैं संख्या से, लेकिन संख्या से पहले आप लोग बहुत सुने होंगे अंक। कोई कभी कभी पूछ देता है कि अंक किसे कहते हैं, तो अंक को अंग्रेजी में हम लोग डिजिट कहते हैं, D I ji I T. अंक को अंग्रेजी में हम लोग डिजिट कहते हैं। डिजिट कहे तो हम लोग डिजिट की शुरुआत जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, यानी जीरो से लेकर नौ तक को ही हम लोग ओरिजिनल में अंक कहते हैं। जीरो से लेकर कहाँ तक, तो जीरो से लेकर नौ तक को ही अंक कहते हैं। इसमें आप लोग उसके बाद अंक से बना है संख्या। पूछेगा संख्या किसे कहते हैं, तो जीरो से लेकर नौ तक के, जीरो से लेकर नौ तक के अंकों के बने समूह को संख्या कहते हैं। पुनः एक बार ध्यान सुनिएगा, संख्या किसे कहते हैं, तो जीरो से लेकर नौ तक के अंकों के समूह को संख्या कहते हैं। अगला आप लोग इसमें देख सकते हैं, संख्या को दो भागों में बांटा गया है। पहला नंबर है वास्तविक संख्या, दूसरा नंबर है काल्पनिक संख्या, रियल नंबर, इमेजिनरी नंबर। वास्तविक संख्या किसे कहते हैं? तो दुनिया के जितना भी संख्या है माइनस इन्फिनिटिव से प्लस इन्फिनिटिव तक के बीच के संख्या को हम लोग वास्तविक संख्या कहते हैं। या दूसरा परिभाषा बोल सकते हैं, परिमेय और अपरिमेय संख्या के मिलने से वास्तविक संख्या का निर्माण होता है। किसका बाबू? तो परिमेय और अपरिमेय संख्या के मिलने से वास्तविक संख्या का निर्माण होता है। या आप लोग बोल सकते हैं संख्या रेखा पर के संख्या को वास्तविक संख्या कहते हैं। पुनः से एक बार देख लीजिएगा, वास्तविक संख्या किसे कहते हैं? तो परिमेय और अपरिमेय संख्या के समुच्चय को मिलने से जिस संख्या का निर्माण होता है उसे वास्तविक संख्या कहते हैं। दूसरा नंबर इसका प्रारूप है काल्पनिक संख्या। ये वैसी संख्या होता है जो वर्गमूल के अंदर माइनस में हो, ऋणात्मक में हो, उसे काल्पनिक संख्या कहते हैं। जैसे पूछ देगा कोई कि रूट अंडर माइनस तीन वास्तविक संख्या है कि काल्पनिक, तो जैसी हम लोग देखेंगे कि वर्गमूल के अंदर, छाता के अंदर कर्जा लेके रहे, तो इसको हम लोग कहते हैं काल्पनिक संख्या। वास्तविक संख्या की बात करें तो जितना संख्या आप लोग देखते हैं बटा में चार, तीन, माइनस तीन, जितना आप लोग को संख्या मिलेगा कुल इसे वास्तविक संख्या होगा। बाकी रूट के अंदर ध्यान देना है, माइनस में रहे तो उसको कहते हैं काल्पनिक संख्या। वास्तविक संख्या भी आगे चलकर दो भागों में बढ़ जाता है, जो आप लोग के यहाँ से चैप्टर टेंथ क्लास में चालू हो जाएगा। आप लोग को परीक्षा में सबसे ज़्यादा ध्यान देना है परिमेय और अपरिमेय पे। इससे आप लोग को चार से पाँच क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ से सिद्ध करने के लिए आता है कि सिद्ध कीजिए कि रूट दो, रूट तीन, रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। यह हर एक साल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बन जाता है। इसमें आप लोग को हम स्पेशल वीडियो बना देंगे अपरिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए। अभी आप लोग परिमेय और अपरिमेय संख्या के परिभाषा देखिए। तो परिमेय संख्या हम दो तरह से परिभाषा इसको करेंगे। पहला आप लोग को टेंथ के माध्यम, टेंथ के लिए एक होता है स्पेशल जो आप लोग पढ़े हुए छोटा गो में परिमेय संख्या उस संख्या को कहते हैं जो P बटा Q के रूप में हो, वैसी संख्या जो P बटा क्यू के रूप में हो उसे परिमेय संख्या कहते हैं। वैसी संख्या जो P बटे क्यू के रूप में हो, जहां Q not equal to Q not equal to zero हो, अर्थात Q का मान कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, उसे परिमेय संख्या कहते हैं। जैसे तीन बटे चार, इसमें देखेंगे P का मान तीन, Q का मान चार, अर्थात कभी भी नीचे बटा के नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, उसे ही हम लोग कहेंगे परिमेय संख्या। ये तो हो गया बच्चा वाला परिभाषा, इससे आप लोग को टेंथ क्लास में कोई काम नहीं आएगा। आप लोग को दूसरा परिभाषा याद करना है परिमेय के, वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल निकले, वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल निकले उसे परिमेय संख्या कहते हैं। जैसे रूट अंडर चार, तो चार का वर्गमूल दो, तो रूट अंडर चार आप लोग को परिमेय संख्या हो जाएगा। यानी वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल निकले उसे परिमेय संख्या कहते हैं। आप लोग को स्पेशल हम वीडियो बना देते हैं परिमेय संख्या और परिमेय पे। ये आप लोग को परीक्षा में हर एक साल चार से पाँच क्वेश्चन बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन मिलता है। अगला है अपरिमेय संख्या। वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल न निकले उसे अपरिमेय संख्या कहते हैं। वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल न निकले उसे अपरिमेय संख्या कहते हैं। जैसे रूट दो, रूट तीन, रूट पाँच, रूट छः इत्यादि। आप लोग इसको बढ़िया से देख लीजिए। वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल न निकले उसे परिमेय अपरिमेय संख्या कहते हैं। परिमेय कहे तो वैसी संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल निकले उसे परिमेय संख्या कहते हैं। उसके बाद परिमेय संख्या दो प्रकार के होता है, भिन्न संख्या, पूर्णांक संख्या। भिन्न संख्या वैसी संख्या जो भिन्न के रूप में रहे उसे भिन्न संख्या कहते हैं। जैसे चार बटे पाँच, तीन बटे आठ। भिन्न संख्या वैसी संख्या जो भिन्न के रूप में हो, बटा के रूप में हो, उसे भिन्न संख्या कहते हैं। अगला आप लोग को सबसे इम्पोर्टेंट है भिन्न के बाद पूर्णांक संख्या। पूर्णांक संख्या आप लोग बढ़िया से देख लीजिएगा। ये होता है इंटीजर नंबर, इंटीजर नम, इंटीजर नंबर मतलब पूर्णांक संख्या। इसी प्रकार एक और संख्या का पूर्ण संख्या, ये दोनों में विद्यार्थी को बहुत कंफ्यूजन होता है, तो कंफ्यूजन को बढ़िया से दूर कर लीजिए। पूर्णांक संख्या किसको कहेंगे, तो वैसी संख्या जो पूरा पूरा अंक के रूप में हो, वैसी संख्या जो पूरा पूरा अंक के रूप में हो उसे पूर्णांक संख्या कहते हैं। <coughs> जैसे जीरो, एक, माइनस एक, माइनस दो, दो, तीन, अर्थात वैसी संख्या जो पूरा पूरा अंक के रूप में हो, हो सकता है माइनस में भी रहे प्लस में भी रहे, ये डिपेंड नहीं करता है, लेकिन होना चाहिए संख्या जो पूरा पूरा होना चाहिए, दशमलव में बटा में नहीं होना चाहिए, उसे ही हम लोग कहेंगे पूर्णांक संख्या। उसके बाद आप लोग को हम बताएंगे सम संख्या, विषम संख्या, सम संख्या, विषम संख्या।